हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल Shrishti Kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे arbi ka bharta. उसके लिए मैं क्या क्या इंग्रेडिएंट चाहिए उसको देख लेते हैं। तो अरबी को मैंने बॉईल कर लिया है और अरबी बहुत अच्छे से पक गया है। अब इसको हम छील लेंगे और छीलने के बाद इसको मैश करेंगे। तो अरबी को मैंने अच्छे से छील लिया है, इसकी हेल्प से इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। आप हाथों से भी इसको मैश कर सकती हैं। फ्रेंड्स, बहुत कम इंग्रेडिएंट में बहुत टेस्टी भरता बनता है। आप इस मेथड से एक बार इसको बनाना ज़रूर, आपको बहुत पसंद आएगा। तो अरबी को मैंने बहुत अच्छे से मैश कर लिया है। अब चल रहे हैं इसको बनाने। तो अजवाइन लिया है, नमक और कुटी हुई लाल मिर्च। तो तेल अच्छे से गर्म हो गया है। सबसे पहले हम अजवाइन डालेंगे। अजवाइन अच्छे से पक जाए, इसमें हम कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। अजवाइन बहुत अच्छे से पक गया है। अब इसमें हम कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। मिर्च मैंने बहुत थोड़ी ही ली है, तो आपको तीखा कम या ज़्यादा जिस हिसाब से पसंद हो आप उसी हिसाब से इसमें मिर्ची डालें। अरबी को इसमें डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसको हम पलट पलट के अच्छे से फ्राई कर लेंगे, क्योंकि आप जितने अच्छे से इसको भूनेंगी उतना अच्छा आपका arbi ka bharta बनेगा। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। और जिन फ्रेंड्स ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। तब इसमें हम नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें और नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है। तो भरते को अभी हम 10 मिनट तक और भूनेंगे, जब तक इसका कलर ना चेंज हो जाए। तो आप इसको पूड़ी, पराठा, रोटी, दाल चावल किसी के भी साथ खाएं, आपको बहुत पसंद आएगा। और भरते का कलर चेंज होना शुरू हो गया है। तो फ्रेंड्स, काफ़ी लोग अरबी के भरते में मसाले भी डालते हैं, मगर आप इस मेथड से एक बार ट्राई ज़रूर करना, आपको बहुत पसंद आएगा। तो बहुत अच्छे से हमारा arbi ka bharta बन गया है। अब इसको हम एक प्लेट में सर्व करेंगे। आप इसको बनाना ज़रूर, अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलना और कमेंट करके बताना आपको arbi ka bharta कैसा लगा।